नमस्कार, हमारे IGNOU audiobooks चैनल पर आपका स्वागत है। इंदिरा गाँधी राष्ट्रीय मुक्त विश्वविद्यालय, सतत शिक्षा विद्यालय प्रमाण पत्र कार्यक्रम, पोषण एवं बाल देखभाल में certificate CNCC CNCC one समुदाय और पोषण, ब्लॉक सेवन भाग केस अध्ययन आई कार्यालय के लिए पैक्ड लंच, इकाई इकतीस, भोजन परिवेशन संस्था की समीक्षा। इकतीस दशमलव एक, प्रस्तावना। केस अध्ययन दो की इकाई उनतीस तथा तीस में आपने देखा कि राम ने किस प्रकार एक स्कूल में कैंटीन खोजने की योजना बनाकर कैंटीन चालू की। उसका उद्देश्य स्कूल में विद्यार्थियों तथा स्टाफ के सदस्यों को पैक्ड लंच तथा अल्पाहार उपलब्ध कराकर लाभ अर्जित करना था। राम का कार्य तभी सफल कहा जा सकता था जब उसे अधिक संख्या में ग्राहक मिले तथा वह उन्हें अपने काम से संतुष्ट रख सके। साथ ही उसे पर्याप्त लाभ भी प्राप्त हो, अर्थात वह लिया गया ऋण वापस करने के साथ साथ अच्छा मुनाफा भी कमा सके। इस संबंध में वह कछ भी तभी बता सकता है जब वह अपनी कैंटीन के एक वर्ष के कार्य की समीक्षा करे। कैंटीन के कार्य की समीक्षा किस प्रकार की जा सकती है? लक्ष्मी के केस अध्ययन में आपने सीखा कि कार्य निष्पादन की समीक्षा के लिए प्राप्त परिणामों के उद्देश्यों या प्रस्तावित योजना के साथ तुलना करनी पड़ती है तथा आवश्यकता होने पर सुधारात्मक उपाय भी अपनाने पड़ते हैं। लक्ष्मी की भांति ही राम ने भी एक बजट बनाया तथा व्यय और बिक्री का रिकॉर्ड रखा। उसने अपनी बिक्री से आय तथा कल व्यय की बजट या अनुमानों से तुलना की और अंत में एक लाभ हानि विवरण तैयार किया। लाभ हानि विवरण से अंत में उसे यह पता लगाने में सहायता मिली कि उसका व्यवसाय सफल रहा या असफल। इस इकाई में बड़े रोचक ढंग से यह बताया गया है कि राम ने किस प्रकार अपने कार्य निष्पादन की समीक्षा की तथा यह पता लगाया कि इस कैंटीन से उसे लाभ हो रहा है या हानि। उद्देश्य। इस इकाई को पढ़ने के बाद आप एक कैंटीन में रखे जाने वाले रिकॉर्डों का पता लगा सकेंगे। भोजन की लागत तथा बिक्री का विश्लेषण करने के तरीके बता सकेंगे। लाभ हानि विवरण तैयार करने के तरीके तथा उनका महत्व बता सकेंगे। जांच नियंत्रण के उपायों, जो कि व्यय को निर्धारित सीमा के अंदर रखने में सहायक होते हैं, के संबंध में चर्चा कर सकेंगे तथा व्यय और बिक्री का विश्लेषण करके पर्याप्त लाभ प्राप्त करने के लिए, यदि आवश्यकता है तो सुधारात्मक उपाय सुझा सकेंगे। इकतीस दशमलव दो कैंटीन के रिकॉर्ड रखना। रामू ने व्यवस्थित रूप से हर लेन देन और कार्यकलाप का ठीक ठीक रिकॉर्ड रखा। यह रिकॉर्ड उसके कैंटीन के कार्य निष्पादन के प्रत्यक्ष संकेत थे। इनकी सहायता से कार्य निष्पादन की निर्धारित मानकों से तुलना करके सुधारात्मक उपाय अपनाने में सहायता मिली। अतः यह कहा जा सकता है किसी भी प्रक्रिया की समीक्षा के लिए सबसे आवश्यक बात व्यवस्थित रूप से ठीक ठीक रिकॉर्डों को रखा जाना है।
आइए अब कुछ उन रिकॉर्डों को देखते हैं जो कि रामू ने अपने कार्य के प्रत्येक चरण पर रखे तथा जिनकी सहायता से वह अपनी स्थिति का ठीक ठीक पता लगा सका। खरीदारी परचेसिंग इस कार्य में सबसे पहला काम खरीद का था। रामू ने एक आपूर्तिकर्ताओं की निर्देशिका अर्थात आपूर्तिकर्ताओं की सूची, जिनमें वह अपने कैंटीन के लिए आवश्यक विभिन्न वस्तुएँ खरीद सकता था, तैयार की। इस सूची में उनके नाम, पते, टेलीफोन नंबर, उपलब्ध चीज़ें तथा आपूर्तिकर्ताओं की खरीद से संबंधित शर्तें नोट की गई थीं। इस प्रकार की सूची से न केवल राम को ही आसानी से किसी भी वस्तु के लिए उपयुक्त आपूर्तिकर्ता का पता लगाने में मदद मिली, बल्कि उसके रसोई को भी राम की अनुपस्थिति में आवश्यक वस्तु तुरंत प्राप्त करने के लिए आपूर्तिकर्ता से संपर्क करने में सहायता मिली। रामू ने खरीद आदेश फार्मों का भी रिकॉर्ड रखा। रामू द्वारा खाद्य सामग्री खरीदने के लिए प्रयुक्त खरीद आदेश फॉर्म का एक नमूना नीचे दिया जा रहा है। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। केस अध्ययन में लक्ष्मी ने भी खरीद आदेश फॉर्म का प्रयोग किया था। इससे खरीदी जाने वाली वस्तु की मात्रा तथा उससे संबंधित विशेष विवरण की जानकारी मिलती है। स्पष्ट विवरण से आपूर्तिकर्ताओं को भी ठीक चीज़ की आपूर्ति कराने में सहायता मिलती है। राम ने हर संभव खरीद के लिए खरीद आदेश फॉर्म का प्रयोग किया। इन खरीद आदेशों से यह स्पष्ट है कि आपूर्तिकर्ता को आपूर्ति की जाने वाली वस्तु तथा आपूर्ति और भुगतान आदि के संबंध में स्पष्ट निर्देश दिए गए। आपूर्ति की गई वस्तुओं के प्राप्त होने पर मिलान करने के लिए यह फॉर्म जाँच सूची के रूप में सहायक रहे। प्राप्त करना, रिसीविंग। जब वस्तुएँ प्राप्त होती थीं तो उनकी जाँच खरीद आदेश तथा रसीदों बीजकों से करके यह सुनिश्चित किया जाता था कि मंगवाई गई वस्तु ठीक हालत में प्राप्त हुई है या नहीं। उनके लिए भुगतान सदैव जाँच करने के बाद किया जाता था। सहायक रसोई को मंगवाई गई वस्तुएँ प्राप्त करने के लिए उत्तरदायी बनाया गया था। वह बीजक से प्राप्त वस्तुओं का मिलान करके सुनिश्चित करता था कि बीजक में सम्मिलित वस्तुएँ वास्तव में प्राप्त हो गई हैं। उसके बाद बीजक को उसके अनुसार आपूर्तिकर्ता को भुगतान करने के लिए भेजा जाता था। जब रसोईया मंडी से सामान खरीद कर लाता था या आपूर्तिकर्ता द्वारा सामान राम के परिसर में भेजा जाता था, तब अधिकतर अंत में राम स्वयं ही सामान की जाँच करता था। संग्रहण, स्टोरेज, प्राप्त सामान को भली भांति स्टोर में रखा जाता था। इस चरण पर सहायक रसोईया या स्टोर इंचार्ज स्टॉक बुक तैयार करता था। राम स्वयं भी सप्ताह में एक बार स्टॉक बुक तथा स्टोर की जाँच करता था। स्टॉक बुक में प्रत्येक वस्तु के लिए एक पृष्ठ निर्धारित किया गया था। पृष्ठ के बाएँ हाथ की तरफ़ प्राप्तियाँ तथा दाएँ हाथ की तरफ़ जारी करने का विवरण और बचे हुए स्टॉक की मात्रा दर्शाई जाती थी। इसी में इस बात का भी संकेत दिया गया था कि किसी वस्तु की कितनी मात्रा बाकी रहने पर उसे फिर से मंगाने के लिए आदेश दिया जाए। स्टॉक बुक के एक पृष्ठ का नमूना नीचे दिया जा रहा है। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। इससे पता चलता है कि रामू एक महीने में केवल दो बार चावल खरीदता था। वह सेला चावल केवल इडली, डोसे तथा उत्तपम के लिए आटा बनाने के लिए ही खरीदता था। इसके लिए सप्ताह में एक बार चावल जारी किया जाता था। आप देखेंगे कि जब स्टॉक में बचे चावल वन टू किलोग्राम ही रह जाते थे तो रामू नया स्टॉक मंगवा लेता था। प्राप्त वस्तु की मात्रा स्टॉक बुक में बीजक से लेकर लिख दी जाती थी तथा जब भी उसमें से रसोई को सामान जारी किया जाता था तो उसकी मात्रा उसी समय स्टॉक बुक में लिख दी जाती थी। ठीक प्रकार से स्टॉक बुक तैयार करने से तथा उसके अनुसार स्टॉक कम होने पर आवश्यक वस्तु का स्टॉक पुनः प्राप्त कर लेने से रसोई को आवश्यक कच्चे सामान की नियमित आपूर्ति सुनिश्चित की जा सकी तथा इससे कच्चे सामान की खपत की निगरानी करने में भी सहायता मिली। भोजन बनाना प्रोड्यूसिंग फ़ूड राम ने तैयार किए गए सामान का भी रिकॉर्ड रखा कि कितना सामान तैयार हुआ तथा उसमें से कितनी परोसने की इकाई बन सकी। यह की गई बिक्री तथा बचे हुए सामान की जाँच करने के लिए आवश्यक था। इसके लिए रामू ने व्यवस्थित रूप से हर दिन की व्यंजन सूची का तथा कृषि व्यंजन के बनाने की निर्धारित विधि का भी रिकॉर्ड रखा। बिक्री रिकॉर्ड, सेल्स रिकॉर्ड, प्रतिदिन की बिक्री का रिकॉर्ड रखने के लिए राम ने उपभोक्ताओं को बेचे जाने वाले कपनों की कार्बन प्रतियाँ रखीं। जैसा कि आपको पता ही है, उसने अलग अलग व्यंजनों के लिए अलग अलग रंग के कपनों का प्रयोग किया। प्रत्येक उपभोक्ता द्वारा नकद भुगतान के आधार पर कपन खरीदे जाते थे तथा काउंटर पर देकर उनके बदले व्यंजन ले लिए जाते थे। जब दिन का काम पूरा हो जाता था तो कुल बिक्री की जाँच कपनों की कार्बन प्रतियों की सहायता से की जाती थी। कुछ बिक्री उधार पर भी की जाती थी, जिसका हिसाब राम अलग से रखता था। बाद में बचे हुए सामान को देखकर अंदाज़ा लगाया जाता था कि वह अगले दिन की व्यंजन सूची में प्रयोग किया जा सकता था या नहीं। यदि बचे हुए सामान की मात्रा कम होती थी तो उसे कर्मचारियों को उनके प्रयोग के लिए दे दिया जाता था। अंत में उसने बिक्री का एक महीने का और एक साल का रिकॉर्ड तैयार किया, जिसमें उसे उपभोक्ताओं की प्रतिमाह प्रतिदिन की संख्या का तथा एक दिन में माह में वर्ष में कल आय की जानकारी प्राप्त हुई। रामू द्वारा प्रयुक्त बिक्री रिकॉर्ड का एक नमूना नीचे दिया जा रहा है।
एक वर्ष की बिक्री का रिकॉर्ड। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। एक महीने की बिक्री का रिकॉर्ड। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। इस प्रकार आपने देखा कि खरीद से लेकर बिक्री तक रखे गए रिकॉर्डों से राम को अपने साधनों को देखते हुए अपने काम का अनुमान लगाने, योजना बनाने में भी सहायता मिली। इन रिकॉर्डों से उसे समय समय पर स्थिति का अनुमान लगाने में भी सहायता मिली। लक्ष्मी की भांति ही राम ने भी इन सभी रिकॉर्डों में उपलब्ध सूचना को अपनी लेखा पुस्तिका अर्थात कैश बुक और लेजर में उतारा, जिससे कि उसे स्थिति का स्पष्ट रूप से पता लग सके। कैश बुक तथा लेजर के संबंध में विस्तृत जानकारी के लिए देखें इकाई अट्ठाईस केस अध्ययन आय डंडा। बोध प्रश्न एक। एक, सुरेश एक स्कूल कैंटीन में खरीदारी करने, सामान प्राप्त करने, संग्रहित करने और कच्चे सामान को जारी करने के लिए उत्तरदायी है। उसे पता लगा कि उसके एक आपूर्तिकर्ता ने घी तथा सरसों के तेल के लिए कम दरें बताई थीं, परंतु बाद में सामान की आपूर्ति के बाद उसने अधिक दरें लगाई। वास्तविक स्थिति का पता लगाने के लिए सुरेश अपने रिकॉर्डों की जांच करना चाहता है। क्या आप बता सकते हैं कि इस अंतर का पता लगाने के लिए उसे कौन से रिकॉर्डों की जांच करनी चाहिए? दो, लक्ष्मण ने एक कॉलेज में छोटी सी कैंटीन खोली है। वह अपनी बिक्री आय का पता लगाना चाहता है। उसे उसके लिए किस किस सूचना की आवश्यकता पड़ेगी? इकतीस दशमलव तीन, किए गए कार्य की समीक्षा। आइए अब देखें कि राम ने किस प्रकार अपने कार्य निष्पादन का मूल्यांकन किया। लक्ष्मी की भांति उसने भी बिक्री तथा व्यय का विश्लेषण किया। 31.3.1 बिक्री विश्लेषण। आइए पहले राम की कैंटीन के बिक्री विश्लेषण को देखें। बिक्री आय का अर्थ, जैसा कि आपको मालूम ही है, होता है वह राशि जो उसे अपने कैंटीन में विभिन्न वस्तुएं बेचने से प्राप्त होती है और इससे पता लगता है कि कैंटीन से लाभ हो रहा है या हानि। राम बिक्री आय की जांच हर महीने करता था। साथ ही वह हर वर्ष स्कूल का साल समाप्त होने पर वार्षिक जांच भी करता था। आपके विचार से वह ऐसा क्यों करता था? हर महीने स्थिति की जांच करना लाभ या हानि का पता लगाने और यदि आवश्यक हो तो सुधारात्मक उपाय अपनाने के लिए आवश्यक था। शिक्षा सत्र समाप्त होने पर वार्षिक बिक्री आय का मूल्यांकन करना इसलिए आवश्यक था क्योंकि कैंटीन शिक्षा सत्र के अनुसार ही कार्य करती थी। अतः शिक्षा सत्र के समाप्त होने पर समीक्षा करने से कैंटीन की वास्तविक वित्तीय स्थिति का पता अधिक स्पष्ट रूप से लग सकता था।
आइए अब राम की कैंटीन की बिक्री की स्थिति का विश्लेषण करें। इसके लिए हम राम द्वारा बनाए गए बजट की समीक्षा करेंगे। उसको प्रारंभ में अपनी कैंटीन शुरू करने के लिए तीस हजार रुपये की पूंजी की आवश्यकता थी। इसमें पहले महीने में भोजन, कर्मचारियों तथा ऊपरी खर्चों पर किया जाने वाला व्यय सम्मिलित था। रामू ने अनुमान लगाया था कि बाद के महीनों के लिए इन निरंतर चलने वाले खर्चों के लिए धन वह बिक्री आय से प्राप्त कर सकेगा। उसने यह मानकर कि उसको प्रतिदिन 350 उपभोक्ता मिल जाएँगे तथा वर्ष में एक महीने में 20 दिन कैंटीन खुली रहेगी, यह अनुमान लगाया गया था कि उसे एक माह में सोलह हजार रुपये की बिक्री आय प्राप्त होगी। उसने ऐसी चीजें बनाने का निश्चय किया जिनसे उसे प्रतिदिन आठ सौ रुपये की आय प्राप्त हो सके। यह बिक्री आय न केवल भोजन, कर्मचारियों, ऊपरी खर्चों तथा रखरखाव पर हुए व्यय पूरे करने के लिए थी, वरन इसमें निर्धारित किया गया लाभांश भी सम्मिलित था। इस लाभ का एक भाग ऋण का भुगतान करने के लिए भी दिया जाना था। आइए अब राम की लेखा पुस्तकों रिकॉर्डों को देखकर यह पता लगाते हैं कि वह इस लक्ष्य को प्राप्त कर सका या नहीं। हम उसके मासिक तथा वार्षिक दोनों के बिक्री रिकॉर्डों को देखेंगे। मासिक बिक्री रिकॉर्ड, इसके लिए हम उदाहरण स्वरूप राम द्वारा जुलाई के महीने के लिए, जब उसने गर्मी की छुट्टियों के बाद स्कूल खुलने पर सबसे पहले कैंटीन शुरू की थी, डंडा तैयार किए गए बिक्री रिकॉर्ड देखेंगे। इसी प्रकार राम ने अन्य महीनों के भी रिकॉर्ड रखे थे। तालिका इकतीस दशमलव एक में जुलाई के महीने की बिक्री आय का रिकॉर्ड दर्शाया गया है। तालिका इकतीस दशमलव एक जुलाई माह की बिक्री आय। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। यदि आप दैनिक बिक्री को ध्यान से देखें तो आपको पता लगेगा कि शुरू के कुछ दिनों में बिक्री अनुमानित आठ सौ दशमलव शून्य शून्य रुपये प्रतिदिन की तुलना में कम थी, परंतु जैसे जैसे महीना बीतता गया बिक्री बढ़ी, क्योंकि धीरे धीरे विद्यार्थियों को राम द्वारा दी जा रही चीजों का पता लगने लगा। कुछ ही दिनों में वह सात सौ पचहत्तर रुपये की बिक्री कर सका, जो कि उसके अनुमानित आठ सौ रुपये प्रतिदिन के लक्ष्य के काफी निकट थी। यदि आप बिक्री को ध्यान से देखें तो आप पाएँगे कि सभी मंगलवारों को बिक्री कम रही। यह इसलिए था क्योंकि मंगलवार को कुछ लोग व्रत रखते थे, जिसकी वजह से बिक्री पर प्रभाव पड़ता था। दैनिक बिक्री रिकॉर्ड से यह भी पता लगता है कि आठ सौ रुपये की अनुमानित अधिकतम बिक्री किसी भी दिन नहीं हुई, जिसका अर्थ है कि या तो सभी संभावित 350 उपभोक्ता किसी भी दिन कैंटीन नहीं गए या एक दिन में बेचने के लिए बनाई गई वस्तुएँ कभी भी पूरी नहीं बेची जा सकीं।
इसी प्रकार अन्य महीनों के बिक्री रिकॉर्ड भी रखे गए। यह पाया गया कि अनुमानित सोलह हजार रुपये की बिक्री आय तब भी नहीं हुई, जब कैंटीन माह में 20 दिन खुली तथा एक दिन में औसतन 350 उपभोक्ता भी कैंटीन गए। इसकी जांच वार्षिक बिक्री रिकॉर्ड से की जा सकती है। तालिका इकतीस दशमलव दो रामू के कैंटीन की पहले साल की वार्षिक बिक्री आय दिखाती। तालिका इकतीस दशमलव दो रामू की कैंटीन का एक वर्ष का बिक्री आप रिकॉर्ड। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। उसने कुल बिक्री आय की बजट से संदर्भ इकाई उनतीस की तालिका उनतीस दशमलव एक तुलना की। कैंटीन में केवल एक सौ अट्ठानवे दिन काम हुआ, जबकि अनुमान दो सौ दिन का था। संदर्भ इकाई उनतीस डंडा यह अंतर कुछ अतिरिक्त छुट्टियों के कारण, जो कि स्कूल द्वारा राजपत्रित अवकाश के अतिरिक्त घोषित की गई थी, आया, जबकि योजना बनाते समय केवल रविवार, शनिवार, राजपत्रित अवकाश तथा स्कूल की छुट्टियों को ही ध्यान में रखा गया था। संभावित उपभोक्ताओं की संख्या औसतन 350 प्रतिदिन ली गई थी। तालिका में दिए गए आंकड़ों से तुलना करने पर आप देखेंगे कि उपभोक्ताओं की संख्या 320 से 350 तक रही। जुलाई में उपभोक्ताओं की संख्या केवल 330 थी। संभवतः पहला महीना होने के कारण विद्यार्थियों को पता नहीं था कि कैंटीन में क्या-क्या मिलता है। संभवतः इस कारण उपभोक्ताओं की संख्या कम रही हो। अगले महीने में उपभोक्ताओं की संख्या 350 हो गई क्योंकि उस समय तक वह विद्यार्थियों के साथ अच्छे संबंध स्थापित करने में सफल हो गया था तथा कैंटीन में उपलब्ध कराई वस्तुएं अच्छी प्रकार की होने से उसकी बिक्री बढ़ने में सहायता मिली। उसके बाद से उपभोक्ताओं की संख्या 340-350 के बीच रही। मार्च तथा अप्रैल के महीनों में उपभोक्ताओं की संख्या में काफी कमी आई। इसका कारण यह हो सकता है कि इन महीनों में परीक्षाएं हो रही थीं, अतः विद्यार्थी परीक्षा के बाद जल्दी घर वापस चले जाते थे। सामान्य रूप से मध्याह्न भोजन के समय तक स्कूल में नहीं रुकते थे। तालिका में दिखाए गए कार्य दिवसों की संख्या लगभग अनुमानित कार्य दिवसों की संख्या के बराबर ही है क्योंकि राम ने स्कूल के प्रबंधकों से छुट्टियों के संबंध में जानकारी प्राप्त कर ली थी। अधिकतर स्कूलों में शिक्षा सत्र के आरंभ में ही वार्षिक कैलेंडर बना लिया जाता है, जिसमें छुट्टियों की संख्या, लंबी छुट्टियों की तथा प्रत्येक माह में कार्य दिवसों की संख्या आदि की सूचना उपलब्ध रहती है। कार्य दिवसों में दो दिन का अंतर सरकार के शिक्षा विभाग द्वारा अल्पावधि की पूर्व सूचना पर दो दिन का अवकाश घोषित करने के कारण आया। तालिका में प्रत्येक माह की कुल बिक्री आय भी दिखाई गई है। मासिक बिक्री आय दस हजार नौ सौ रुपये से पंद्रह हजार आठ सौ सत्तर रुपये के बीच है। पंद्रह हजार आठ सौ सत्तर रुपये की राशि एक माह में प्राप्त की जा सकी, जबकि उस महीने में 20 कार्य दिवस थे तथा औसतन 350 उपभोक्ताओं ने प्रतिदिन कैंटीन का प्रयोग किया।
यही राशि कम होकर दस हजार नौ सौ रुपये रही, जबकि कार्य दिवसों की संख्या कम थी। जब एक दिन उपभोक्ताओं की औसत संख्या कम होकर 230 हुई तो भी बिक्री आय कम होकर तेरह हजार दो सौ रुपये रह गई। अतः किसी भी माह में बिक्री आय में कमी माह में कार्य दिवसों की कम संख्या अथवा कम लोगों द्वारा कैंटीन के प्रयोग के कारण हुई। आप देखेंगे कि राम मासिक बिक्री के सही आंकड़े इसीलिए प्राप्त कर सका क्योंकि वह व्यवस्थित रूप से प्रतिदिन अपनी बिक्री का रिकॉर्ड रखता था। दिन भर की बिक्री आय उसके द्वारा जारी किए गए कूपनों से मिलाकर बिक्री पुस्तक में लिखी जाती थी। उसी की सहायता से राम महीनों के आधार पर बिक्री आय की गणना कर सका। आइए अब बिक्री के अंतर को और ध्यान से देखें। तालिका से यह तो स्पष्ट ही है कि उसकी बिक्री आय उसके द्वारा अनुमानित एक लाख साठ हजार रुपये की वार्षिक आय से कम रही, क्योंकि वह केवल एक लाख तिरपन हजार आठ सौ पचास रुपये की ही बिक्री आय प्राप्त कर सका। इस अंतर के दो कारण हो सकते हैं। जिस समय प्रारंभ में योजना बनाते समय आय का अनुमान लगाया गया था, तब सोचा गया था कि प्रतिदिन बिक्री आय आठ सौ रुपये होगी तथा कैंटीन दो सौ दिन खुलेगी, अतः वार्षिक बिक्री आय एक लाख साठ हजार रुपये हो जाएगी। यह राशि प्रतिदिन 350 उपभोक्ताओं द्वारा कैंटीन का प्रयोग करने पर, जो कि प्रतिदिन प्रति व्यक्ति दो दशमलव तीन शून्य रुपये खर्च करते तो प्राप्त की जा सकती थी। तालिका से यह भी पता चलता है कि कैंटीन केवल एक सौ अट्ठानवे दिन खुली, जो कि अनुमानित दो सौ दिनों से दो दिन कम थी। इस कारण भी बिक्री आय एक हजार छह सौ रुपये eight hundred x two से कम रही। इसके अतिरिक्त औसतन प्रतिदिन 340 लोगों ने कैंटीन का प्रयोग किया। इसका अर्थ यह हुआ कि लगभग 10 अनुमानित उपभोक्ताओं ने एक सौ अट्ठानवे दिन तक कैंटीन का प्रयोग नहीं किया, जबकि कैंटीन खुली ही थी। परंतु भोजन बनाते समय बिक्री आय का अनुमान लगाने के लिए राम ने इन 10 उपभोक्ताओं की गणना भी 200 दिन कैंटीन का प्रयोग करने वालों में की थी। अतः इस कारण भी बिक्री आय में चार हजार छह सौ रुपये ten x two hundred x two dot thirty की कमी आई। इस प्रकार बिक्री आय में कुल छह हजार दो सौ दशमलव शून्य शून्य रुपये की कमी आई। रुपये। अब तक हमने राम की बिक्री आय का विश्लेषण कैंटीन में बनाए तथा बेचे गए सामान की मीधी बिक्री के आधार पर किया है। राम अन्य स्रोतों से भी आय प्राप्त करता था। इसका एक उदाहरण है तैयार माल जैसे ठंडे पेय, चिप्स, बिस्कुट इत्यादि की बिक्री से आय। उसको इन चीजों की बिक्री से भी आय प्राप्त होती थी, यद्यपि इसमें लाभ की गुंजाइश कम होती थी। उदाहरण के लिए, उसे ठंडे पेय में एक क्रेट पर प्रति बोतल 20 पैसे का लाभ होता था। इसी प्रकार वह बिस्कुट, चिप्स और टॉफी, लेमन ड्रॉप इत्यादि की बिक्री से भी थोड़ा बहुत लाभ कमाता था।
आय का एक और स्रोत था स्कूल में आयोजित विभिन्न समारोहों जैसे वार्षिक समारोह तथा अन्य अवसरों जैसे स्टाफ मीटिंग आदि पर चाय पानी, भोजन की व्यवस्था का उत्तरदायित्व लेकर आय प्राप्त करना। यद्यपि रामू केवल कैंटीन से अपनी अनुमानित आय नहीं प्राप्त कर सका था, परंतु उसने उसकी कमी इन अवसरों पर केटरिंग का उत्तरदायित्व लेकर पूरी कर ली। यदि उसके स्कूल के प्रबंधकों के साथ हुए समझौते को देखें तो पता चलता है कि उसे न केवल अनुमति ही दी गई थी, वरन उससे यह आशा की गई थी कि स्कूल द्वारा मांग करने पर उसे इस प्रकार की केटरिंग करनी होगी। उस शिक्षा सत्र में रामू ने कुछ स्टाफ मीटिंगों तथा स्कूल के वार्षिक समारोह पर खाने पीने की व्यवस्था की थी। स्टाफ मीटिंग के लिए उसको कैंटीन की दरों पर ही चाय तथा दो अल्पाहार देने के लिए कहा गया। वार्षिक समारोह के अवसर पर उसे विद्यार्थियों तथा स्टाफ के सदस्यों को सात रुपये प्रति व्यक्ति के हिसाब से एक पेय तथा दो अल्पाहार देने के लिए कहा गया। आइए देखें कि राम को इन विशेष अवसरों पर केटरिंग से कितनी आय प्राप्त हुई। वर्ष के दौरान रामू ने पाँच स्टाफ मीटिंगों, जिसमें साठ सदस्य थे, के लिए तीन दशमलव पाँच शून्य रुपये प्रति व्यक्ति की दर से एक पेय तथा दो अल्पाहार उपलब्ध करवाए। राम ने इन अवसरों पर सामान्यतः चाय, एक समोसा या कटलेट तथा एक मिठाई जैसे बेसन की बर्फी या गझिया दी। इस प्रकार की पाँच बैठकों से, जिनमें साठ व्यक्ति थे, उसे एक हजार पचास रुपये की आय हुई। वार्षिक समारोह के अवसर पर उसे एक हजार दो सौ लोगों के लिए एक पेय तथा दो अल्पाहार का प्रबंध करना था। चूँकि यह संख्या बहुत अधिक थी, अतः कैंटीन में उसकी सीमित सुविधाओं के साथ इतना सामान बनाना संभव नहीं था, इसलिए उसने सामान बाजार से खरीदकर उनके लिए उपलब्ध कराया। उसने, जैसा कि स्कूल प्रबंधकों द्वारा निश्चित किया गया था, विद्यार्थियों तथा स्टाफ के सदस्यों को एक शीतल पेय, एक समोसा तथा एक केक का टुकड़ा दिया। स्कूल प्रबंधकों ने इसके लिए उसे सात रुपये प्रति व्यक्ति की दर से भुगतान किया, जिससे उसे आठ हजार चार सौ दशमलव शून्य शून्य रुपये की अतिरिक्त आय प्राप्त हुई। इस प्रकार कैंटीन से हुई सीधी बिक्री के अतिरिक्त राम ने इन अवसरों पर भोजन की व्यवस्था करके नौ हजार चार सौ पचास दशमलव शून्य शून्य रुपये की और बिक्री आय प्राप्त की थी। अक्सर स्कूल में स्टाफ मीटिंगों, बच्चों के माता-पिता के साथ बैठकें, खेलकूद के आयोजन, वार्षिक समारोह अथवा सेमिनारों के अवसरों पर इस प्रकार के अतिरिक्त भोजन की व्यवस्था करने के अवसर मिलते रहते हैं। यह स्कूल द्वारा किए जाने वाले कार्यकलापों तथा ऐसे अवसरों पर प्रतिभागियों को अल्पाहार देने के संबंध में स्कूल की नीतियों पर निर्भर करता है। अतः व्यक्ति इस प्रकार न केवल कैंटीन ही चला सकता है, वरन अनेक अवसरों पर आवश्यक केटरिंग का अतिरिक्त उत्तरदायित्व भी ले सकता है। 31.3.2।
व्यय विश्लेषण, सेल्स एनालिसिस। अब हम यह पता लगाने के लिए कि रामू की बिक्री आय उसके द्वारा वर्ष के दौरान किए गए व्ययों को पूरा करने के लिए पर्याप्त थी या नहीं, उसके व्यय का विश्लेषण करेंगे। हम सबसे पहले भोजन की लागत से शुरू करते हैं। खाद्य लागत विश्लेषण, फ़ूड कॉस्ट एनालिसिस। राम खाद्य लागत का विश्लेषण कच्ची खाद्य सामग्री के लिए किए गए व्यय के रिकॉर्ड के आधार पर करता था। प्रतिदिन वह बीजक रसीदों से, जो कि खरीदे गए सामान के साथ आते थे, जल्दी ही खराब होने वाले सामान पर हुए व्यय को नोट करता था। जल्दी न खराब होने वाले सामान की लागत स्टोर से उस दिन के लिए जारी किए गए सामान के आधार पर ली जाती थी। किसी भी भोजन परिवेशन संस्था की भांति ही कच्ची खाद्य सामग्री की लागत ही अन्य मदों पर होने वाले खर्च की अपेक्षा सबसे ज़्यादा होती थी। इसलिए लागत पर नियंत्रण रखने के लिए खाद्य सामग्री की लागत की उपयुक्त देखरेख, मॉनिटरिंग आवश्यक थी। जुलाई माह के लिए खाद्य सामग्री की लागत का विश्लेषण नीचे तालिका इकतीस दशमलव तीन में दिया जा रहा है। तालिका इकतीस दशमलव तीन, खाद्य सामग्री लागत विश्लेषण, जुलाई माह के लिए। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। यदि आप उपरोक्त तालिका को ध्यानपूर्वक देखें तो आप पाएँगे कि जुलाई माह में खाद्य सामग्री की लागत 48 प्रतिशत से इक्यावन प्रतिशत के बीच ही रही। रामू ने देखा कि जब कैंटीन में बनाई गई वस्तुओं की बिक्री हो जाती थी तो खाद्य सामग्री लागत 48 प्रतिशत हो जाती थी। अन्य दिनों, जब बाजार से बने बनाए सामान अधिक खरीदे जाते थे तो लागत बढ़कर इक्यावन प्रतिशत हो जाती थी। परंतु औसत रूप में राम बिक्री मूल्य के 50 प्रतिशत के अंदर ही खाद्य सामग्री लागत रख पाने में सफल रहा। वह अधिकतर यह ठीक अनुमान लगाने में सफल रहता था कि किसी दिन वस्तु की कितनी मात्रा बिक सकेगी तथा उसी हिसाब से वह तैयार की जाने वाली वस्तु की मात्रा में अंतर कर देता था। परिणाम स्वरूप बचा हुआ सामान बहुत कम रहता था। उदाहरण स्वरूप, वह जानता था कि मंगलवार को उपभोक्ताओं की संख्या कम होगी, क्योंकि काफी लोगों का उस दिन व्रत होगा। अतः उस दिन वह विभिन्न बनाई जाने वाली वस्तुओं की मात्रा में कमी कर देता था। इस प्रकार पहले से सोचकर तथा प्राप्त अनुभव का लाभ उठाकर वह उतना ही सामान तैयार करवाने का प्रयास करता था, जितना कि उसी दिन बिक जाए। पूरे वर्ष के लिए खाद्य सामग्री की लागत मासिक खाद्य सामग्री लागत के आधार पर निकाली जाती थी। कुल वार्षिक खाद्य सामग्री लागत छिहत्तर हजार एक सौ इकतीस रुपये रही, जो कि बिक्री आय का लगभग उनचास दशमलव पाँच प्रतिशत थी। स्टाफ मीटिंगों में दिए गए सामान की खाद्य सामग्री लागत पाँच सौ पच्चीस रुपये थी, जो कि बिक्री मूल्य का ठीक पचास प्रतिशत थी। वार्षिक समारोह के अवसर पर दिए गए सामान की खाद्य सामग्री लागत छह हजार छह सौ रुपये आई। यह बिक्री मूल्य का अठहत्तर प्रतिशत थी क्योंकि इसके लिए अधिकतर सामान रामू ने बाजार से खरीदा था।
श्रम लागत विश्लेषण, लेबर कॉस्ट एनालिसिस। जैसा कि आप जानते हैं कि रामू ने निम्नलिखित कर्मचारी रखे। एक रसोईया, एक सहायक रसोईया और तीन बैरे। जैसा कि पहले बताया जा चुका है, उसने कर्मचारियों को दिए गए वेतन, बोनस और अन्य सुविधाओं का सही सही रिकॉर्ड रखा। रसोई को एक हजार रुपये प्रतिमाह, सहायक रसोई को सात सौ पचास रुपये प्रतिमाह तथा बैरे को तीन सौ रुपये प्रतिमाह दिए। अतः एक महीने में उसने दो हजार छह सौ पचास रुपये एक्स वेतन के तौर पर खर्च किए और एक वर्ष में इकतीस हजार आठ सौ रुपये। इनके अलावा सभी नियमित कर्मचारियों को वार्षिक उत्सव के दिन अतिरिक्त कार्य के लिए दो सौ पचास रुपये दिए और वार्षिक उत्सव के दौरान रखे गए अन्य कर्मचारियों को दो सौ रुपये दिए। अतः रामू ने कुल लागत निकाली। नियमित कर्मचारियों को वेतन का भुगतान अतिरिक्त कार्य के लिए भुगतान श्रम लागत प्रतिशत इक्वल्स। विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। ऊपरी खर्चों तथा रखरखाव पर हाँ व्यय ऊपरी खर्चों में गैस, बिजली, सवारी, कागज की प्लेटों, पेपर नेपकिन, स्टाफ मीटिंग के लिए तथा अन्य विविध चीजों पर वास्तविक रूप में किया गया खर्चा सम्मिलित किया गया। रखरखाव पर हुए व्यय में टूटने फूटने वाली वस्तुओं को खरीदने के लिए अलग निकाली गई राशि तथा बिजली के उपकरणों की मरम्मत पर हुए व्यय को सम्मिलित किया गया। उसने ऊपर खर्चों के लिए बारह हजार रुपये तथा रख रखाव के लिए बारह हजार रुपये वार्षिक खर्चे का बजट बनाया था। व्यय की अन्य मदों की भांति ही राम ने ऊपरी खर्चों तथा रख रखाव पर हुए व्यय का भी उपयुक्त रिकॉर्ड रखा। उसने देखा कि शुरू शुरू में उपकरणों के नए होने के कारण रख रखाव पर उसका व्यय अनुमानित व्यय से बहुत कम अर्थात केवल आठ हजार रुपये वार्षिक हुआ। लेकिन वह जानता था कि बाद में उसे रख रखाव पर ज्यादा खर्च करना पड़ेगा, इसलिए बची हुई राशि को उसने भविष्य में प्रयोग में लाने के लिए उठाकर रख दिया। ऊपरी खर्चों पर हुए व्यय के रिकॉर्ड से पता लगा कि उसने इस मद पर पूरे वर्ष में ग्यारह हजार तीन सौ रुपये व्यय किए, जबकि अनुमानित व्यय बारह हजार रुपये था। डंडा इस बचत का कारण उसका बिजली, गैस और पानी के प्रयोग में पूरी सावधानी बरतना तथा उनको ध्यान से प्रयोग में लाना था। अब तक आपने पढ़ा कि किस प्रकार रामू ने अपनी बिक्री आय तथा व्यय का विश्लेषण किया। अंत में राम ने एक लाभ हानि विवरण तैयार किया, जो कि उसकी बिक्री आय और व्यय विश्लेषण पर आधारित था। 31.3.3 लाभ हानि विवरण बनाना, making a profit and loss statement. Lakshmi की भांति ही राम ने भी लाभ हानि विवरण तैयार किया, जिससे कि वर्ष भर की आर्थिक स्थिति पता लग सके। प्रारंभिक वर्ष में राम द्वारा बनाया गया लाभ हानि विवरण नीचे दिया जा रहा है।
विवरण के लिए स्क्रीन को देखें। क्या आप इस लाभ हानि विवरण के आधार पर उसकी कैंटीन की आर्थिक स्थिति के संबंध में टिप्पणी कर सकते हैं? स्पष्ट ही है कि आप कह सकते हैं कि उसकी आर्थिक स्थिति अच्छी है। उसने लाभ प्राप्त किया है, साथ ही वह उसके अनुमानित लाभ से कुछ अधिक ही है। फिर भी यह ध्यान में रखा जाना चाहिए कि वह अपनी योजना में अनुमानित लाभ से अधिक लाभ इसीलिए प्राप्त कर सका क्योंकि उसने स्टाफ मीटिंग तथा वार्षिक समारोह के लिए केटरिंग भोजन प्रबंध का अतिरिक्त उत्तरदायित्व लिया। बोध प्रश्न दो। एक एक कार्यालय परिसर में लक्ष्मण अपनी छोटी सी चाय की दुकान चला रहा है। उसके नियमित उपभोक्ता हैं, जो कि उसकी दुकान पर आते हैं तथा उसे काम के दिनों में अनुमानित बिक्री आय प्राप्त हो जाती है। लेकिन शहर में कुछ गड़बड़ी होने के कारण कार्यालय दस दिन तक बंद रहा, जिससे उसकी आय जनवरी के महीने में एकदम से बहुत कम हो गई। आपके विचार से उसे फरवरी के माह में अपनी बिक्री बढ़ाने के लिए, जिससे कि वह इस नुकसान को पूरा कर सके, क्या उपाय करने चाहिए? दो। आशा और लता अपनी लघु स्तर पर चलाई गई भोजन परिवेशन संस्था का लाभ हानि विवरण तैयार कर रही हैं। इस प्रकार का विवरण बनाने के लिए उन्हें किस प्रकार की जानकारियों की आवश्यकता पड़ेगी? लाभ हानि विवरण से उन्हें अपनी संस्था के कार्य निष्पादन की समीक्षा करने में किस प्रकार सहायता मिलेगी? इकतीस दशमलव चार, परिवर्तन आवश्यक है या नहीं? अब तक आपने पढ़ा कि रामू अपनी योजना में निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफल रहा। इस प्रकार का कठिनाई रहित प्रचालन इसीलिए संभव हो सका क्योंकि राम कैंटीन के अंडरस्कोर परे कार्यकलाप को प्रभावी रूप से विभिन्न उपायों या विभिन्न कामों की जाँच से नियंत्रित रख सका। पुनरावृत्ति दस में विभिन्न नियंत्रित करने वाले उपायों की सूची दी गई है। पुनरावृत्ति दस। रामू द्वारा अपनाए गए विभिन्न नियंत्रण उपाय। सबसे पहले नियंत्रण की आवश्यकता व्यंजन सूची तैयार करने के समय पर थी। उसके बाद खरीद, प्राप्ति, संग्रहण, भोजन बनाने, मूल्य निर्धारित करने और बिक्री के समय पर नियंत्रण की आवश्यकता थी। एक, व्यंजन सूची बनाना। व्यंजन सूची उपभोक्ताओं की रुचियों पर आधारित थी। मौसम में परिवर्तन का ध्यान रखने के लिए साप्ताहिक व्यंजन सूची बनाई। व्यंजन सूची की लागत की गणना पहले ही की गई जिससे कि यह सुनिश्चित किया जा सके कि लागत अनुमानित लागत के अंदर ही है। दो, खरीदारी। मौसम विशेष में उपलब्ध चीजें खरीदी जाती थीं। अधिकांश खरीदारी सहकारी भंडारों से की जाती थी। खरीदारी के उपयुक्त तरीके अपनाए जाते थे। सभी खरीदी जाने वाली वस्तुओं के लिए उनके विशेष विवरण स्पष्ट रूप से दिए जाते थे, जिससे किसी प्रकार का संदेह न हो। तीन, प्राप्ति। वस्तुओं की जांच बीजक से मिलान करके की जाती थी। सभी वस्तुओं की मात्रा और प्रकार की जांच की जाती थी।
चार, संग्रहण। वस्तुओं को छांटकर उपयुक्त डिब्बों में रखा जाता था। पहले आई वस्तुओं को पहले प्रयोग में लाया जाता था। स्टोर को साफ एवं व्यवस्थित रूप में रखा जाता था। प्राप्ति एवं जारी का ठीक ठीक रिकॉर्ड रखा जाता था। स्टोर में ताला लगाकर रखा जाता था जिससे कि सामान की छिटपुट चोरी न हो। पाँच, भोजन बनाना। भोजन बनाते समय अपनाए जाने वाले नियंत्रण उपाय निम्नलिखित हैं। केवल निर्धारित विधि से ही विभिन्न वस्तुएँ बनाई जाती थीं। वस्तुएँ बनाने का एक कार्यक्रम तैयार कर दिया गया था जिसका पूरी तरह से पालन किया जाता था। उपयुक्त उपकरणों का प्रयोग किया जाता था जिससे श्रम और समय दोनों की बचत होती थी। कर्मचारियों को ठीक प्रकार से काम और अन्य बातें सिखाकर बचे हुए सामान की मात्रा नगण्य रखी जाती थी जिससे सामान बेकार नहीं होता था। यदि संभव होता था तो बचे हुए सामान को अगले दिन की व्यंजन सूची में सम्मिलित कर लिया जाता था। छह, बिक्री। तैयार सामान के पहले से ही हिस्से बना दिए जाते थे। इसके लिए मानक कलछियों, चम्मचों का प्रयोग किया जाता था। बिक्री के लिए कूपनों का प्रयोग किया जाता था। बनाई जाने वाली वस्तुओं की मात्रा और संख्या का बिल्कुल ठीक प्रकार से पूर्वानुमान लगाया जाता था। कैंटीन के प्रचालन में हर चरण पर अपनाए गए नियंत्रण उपायों अथवा जांचों की सहायता से रामू को अपनी कैंटीन की स्थापना के पहले वर्ष में ही अपने निर्धारित लक्ष्यों को प्राप्त करने में सफलता मिली। फिर भी लक्ष्मी के केस की भांति ही रामू को भी आवश्यकतानुसार उपयुक्त परिवर्तन सुधार लाने होंगे। पहले साल के कार्य निष्पादन की समीक्षा करके रामू ने महसूस किया कि उसे स्कूल के समारोहों तथा स्टाफ मीटिंगों के अवसर पर मिलने वाले केटरिंग के आदेशों को भी उतना ही महत्व देना होगा जितना कि कैंटीन के सामान्य कार्य को। बिक्री बढ़ाने के लिए कैंटीन में नई लोकप्रिय वस्तुओं की बिक्री करनी होगी तथा पहले से ही बनाई जा रही वस्तुओं को और अच्छा बनाना होगा। वार्षिक बजट के लिए अनुमान लगाते समय उसे स्कूल प्रबंधकों द्वारा बताई गई कार्य दिवसों की संख्या के अतिरिक्त दो तीन दिन की अतिरिक्त छुट्टियों का भी प्रावधान रखना होगा। पूरे वर्ष में प्रतिमाह 350 उपभोक्ताओं के आधार पर गणना नहीं करनी होगी, बल्कि विभिन्न कारणों से कुछ महीनों में उनकी संख्या में होने वाली कमी को भी ध्यान में रखना होगा। खाद्य सामग्री की लागत प्रतिशत में मूल्य वृद्धि होने अथवा अन्य कारणों से आने वाले परिवर्तन के लिए उपयुक्त सुधारात्मक उपाय अपनाने होंगे। व्यय को निर्धारित सीमा में रखने के लिए प्रचालन के प्रत्येक चरण पर पूरा नियंत्रण रखने अथवा जाँच के लिए विभिन्न उपाय अपनाने होंगे। इकतीस दशमलव पाँच, राम के अनुभव से सीखना। इसके इस अध्ययन में आपने उन तीनों स्थितियों को देखा जिनसे राम को अपनी कैंटीन की स्थापना के लिए गुजरना पड़ा, अर्थात योजना बनाना, उसको कार्यान्वित करना और कार्य निष्पादन की समीक्षा करना।
इस इकाई में आपने सीखा कि राम किस प्रकार यह निश्चय कर सका कि उसने पर्याप्त लाभ प्राप्त किया है या नहीं। उसे इतना लाभ प्राप्त हुआ है कि वह ऋण वापस करने के साथ साथ अपना जीवनयापन भी अच्छी तरह से कर सकता है। यह वह अपनी इकाई के वास्तविक कार्य निष्पादन की समीक्षा करने के बाद ही कह सका। रामू के अनुभव से आपने समझा होगा कि कार्य निष्पादन की समीक्षा के लिए सभी लेन देन और संस्था के प्रचालन से संबंधित सभी रिकॉर्ड ठीक से रखे जाते हैं। बिक्री आय तथा व्यय का विश्लेषण बनाकर लाभ हानि विवरण बनाया जाता है। इसके बाद संस्था के कार्य प्रत्येक चरण पर अपनाए गए नियंत्रण उपायों की यह पता लगाने के लिए कि यदि कहीं कोई अंतर आ रहा है तो क्यों आ रहा है, समीक्षा भी की जाती है। अंत में यह देखा जाता है कि कुछ सुधारात्मक उपाय अपनाने अथवा आवश्यकता होने पर कैंटीन के कार्य को सुधारने के लिए आवश्यक परिवर्तन लाने की आवश्यकता है या नहीं। धन्यवाद, मिलते हैं अगले वीडियो में।